राइट क्लिक किया, प्रस्नलाइज पता नहीं क्या लिखा है, इसमें गया, ठीक है, और विंडोज कलर, ठीक, यहीं पे कल थे लाइट कट गया था और मेरे को बहुत गुस्सा आया था, पर कर क्या सकता हूं मैं, ठीक है, खैर छोड़िये, वो तो बाद का बात है, जिस पे मैं क्लिक करूंगा, वहीं कलर हो जाएगा, ठीक है, यह देखिए, कितना बढ़िया हो रहा है, ठीक है, एक क्या है, देख लिजी जी यह देखिए, ठीक, नहीं भाई, इनेबल ट्रांसपरेंसी है, यह डार्क कर रहा है, लाइक कर रहा है, इस पे मैं क्लिक कर दूंगा, त तो यह आंस्पेरैंसी को बता रहा है, कि यह देखिये, बागी कुछ रहे हैं ना हैाट उस पार वाला, इसको कर दूगा क्लिक तो नहीं दिखर गा तो यह बोड़ा ट्रांस्पेरेंट होगा नहीं होगा, यह देखिए कि आप ट्रांस्पेरेंट है, ठेक है, तो वही है है, यह भी कुछ है नहीं है ठीक है? इसको इधर उधर मैं करूँगा और नहीं करूँ गा मैं बिगड़ जागा मेरा मजानी यागा जी ठीक है? इसपर मैं क्लिक कर दिया यह जो नॉर्मल है जैसा वो इसा मेरे को ठीक है, चलेगा मेरे को ठीक है, तो ये setting आप लोग कर लोगे ऐसे, उसके बाद मैं कहां पर आऊँगा, advanced appearance setting, ठीक, click करूँगा, ठीक है, एक खुले का कैसे हो, तो आपके सामने में खुला जान गए, personalize में जाओ, ठीक है, windows color, advanced appearance setting, इस पर जाईए, अब जो dialogue box खुलता है, उसका क्या color होना चाहिए, क्या theme होना चाहिए, पता नहीं, क्या क्या होना चाहिए, सबसे पहले मैं इस पर click करता हूँ, ये बोल रहा है, टाइटर बाल active है, मैं बोला ठीक है भई, मैं click किया हूँ, तो active होना भी चाहिए, अब इसका color मैं red कर दिया, जी, तो ये red हो गया, second color मैं क्या किया, ये कर दि color क्या होना चाहिए, मैंने white कर दिया, तो white हो गया, ये text वाला न, bold होना चाहिए, तो bold हो रहा है, italian होना चाहिए, ऐसा हो गया, ठीक है, इसमें मैं वही click करूँगा, ठीक है, तो फिर से वही मैं change करूँगा, ये देख लिजे आप, ठीक है, ये दे दिया, तो ये वाला ब पड़ेगा, कर दिया मैं, ठीक, चलिए जी, राइट क्लिक प्रस्नला, ये बदल गया नहीं बदला, ये तो कुछ फरक है नहीं हुगा, फरक पड़ा कुछ, डेक्टोप आइटम है, ठीक है, मैं select कौन सा किया था, मुझे तो पता ही नहीं चला, छोड़िये कोई सा भी select होगा, मैं पहले मेनूज में क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, इसका size क्या है, कम ज्यादा कर दूँगा, तो ये देखिए हो रहा है, कम ज्यादा, ठीक है, तो यहां से जो है, आप लोग बदलोगे, ठीक है, टाइम निव रोमन्स, ये दे दूँगा तो यही सा हो जाएगा, ठीक है, नहीं बदला है, बदल जाएगा थोड़े देर में, ठीक है, अब क्या कर दो, save changes, ठीक है, विंडोज कलर में जाके बाकी बाकी भी आप करेंगे वैसे ही, ठीक है, तो ऐसे आप लोग तो कर लिया करोगे ना, नहीं हो पाएगा, ये देखि सब कुछ बदल जाएगा, आप जैसा चाहेंगे वैसा हो जाएगा, इसको मैं ब्लैक ही रहने दे रहा हूं, ठीक है, ओकै, ठीक है, ओके, एद धेक लिज्ये, ठीक है, अब कुछ फरक आपको our रहा होगा ठीक है, फिर से मैं इसमें आता हूँ, इसमें मैं आउँगा, इसमें भी ऐसे कुछ-कुछ बदलाव करूँ है, देखे, बदल गया ना पूरा थे, इसमें भी हिंदी उंदी लिखा जागा तो यह मजा नहीं हागा फिर तो, ओके कर दिया, सेफ चेंजिस कर दिया, ठीक है, त टीव टाइटल बार, ठीक है, फॉंट में क्या दे देता हूँ, मैं इसको दे देता हूँ, ठीक है, इसको क्या देदूँगा बल्beneक दे登録 दूगा, इसा हो गया, यह मजा नहीं आया, उप्लाई जी, ठीक है, तो अप्लाई हो जाएगा, सेफ चंजिस करेंगे-तो, सेफ च तो जो आप चाहोगे बदलाव करोगे आपकी जो हो मर्जी हो आप कर लिजे बैग्राउंड अप्लिकेशन जो हो मैं जादा इसमें कुछ नहीं कर रहा हूँ ठीक है इधर पे आजाईए जी कैप्टिशन बटन पता नहीं क्या लिखा है जो ही लिखा हूँगा आएसे कर दूँगा मैं ओकी कर दूँगा मैं ठीक है इधर मजा नहीं आ रहा है मेरे को यह सब राइट लिख कर रहा हूँ तो आई सा देखने लगा ठीक है इस पे क्लिक करूँगा ठीक है इस पे क्लिक करूंगा तो यही सब खुलेगा जह है मजा नहीं आ रहा है मेरे को ऐसा देखने लगा आप ठीक है तो इज़र से आपको जिसको करना है अपेरेंस सेटिंग में जाएगा उसको कर लीजेगा डिसेबल आइपन कैसा होना चाहिए तो यहां से ब्लू कलर का है आप इसको ब्लैब कलर का कर दीजे तो हो जाएगा इस क्रोल बार कैसा होना चाहिए ठीक है सेलेक्शन आइटम कैसा होना चाहिए जैसे माल यह सेलेक्शन आइटम को मैं क्लिक कर दिया ठीक है नहीं यार इसको करते हैं इह देखिये स्क्रोल बार इतना मैं पतला कर दिया ठीक है? OK किया Save changes कर दिया अभी देख लिजी हो GUY आना तो यही सब बदला हो रहा है ठीक है? फिर से मैं आऊँगा यहां पर फिर से मैं यहां पर आऊँगा आपको जो चीजें चाहिए बदल लो, यार, क्यों, क्या फ़रक पड़ता है, आपका computer है, आप जैसा चाहो कर लो, ओके, आप कुछ message box देगा, तो वही सही message box देगा, ठीक है, अब मैं message box लाओं कहां से, इस पेसली, यह देख लिजे, बटन में कुछ आ रहा है न, यह है, इस ब्लग पुरा आगया, यह background में पूरा theme ऐसा आगया, ठीक है, इसको तो मैं बदला नहीं हूं, लेकिन ऐसा आगया, कहां आगया जी, इसी लिए आगया हो, ठीक है, फिर से जाओंगा, appearance वगर है, ठीक है, message box, scroll box, selected item, desktop, disable, application in background, active window border, color क्या होगा, red, यह वाला ऐसा, ठीक है, okay, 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 इदर इदर मैं स्विटिंग कर सकता हूँ इसको फेर बाद में बता दूगा ये मेरे को जराभी बेकार लग रहा है सही नहीं लग रहा है तो आप लोग आ रहे से नहीं कर पाओगे क्यों कर लोगे ना कर लोगे ना कस्टमाइजेसन पूरा इधर से यह सब कस्टमाइजेसन आप लोगे ना ऐसे नहीं कर पाऊगे यह देख लिए बदल गया जिसको करना है उसको इधर आप सेलेक्ट कर लो ठेक है ठेक ना टाइटल पैलेट बदल दिया लोगे बीस कर देता हूँ बोल्ड ठेक है तो यह सब आप बदलाओ करिये यह जाएगा यह दिख अपर यह सब आप प्राइब बुर्ड आप अब क्या मैं इसमें सेट किया हूँ सेट नहीं किया हूँ जी इस सीट का देख रहे है नाम कैसा हो गया नीचे इस बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा है इसका स्क्रोल बार का साइज देखिये का हो गया इसा बजा नहीं आ रहा है ना क्या बिगड़ जा मेरा कम्प्यूटर ठीक है दिखाई नहीं दे रहा है मुझे तो दे रहा है जी अच्छा प्रोजेक्टर में देख रहे हो ना रेड कर दिखेगा तो यह तो यह मजा नहीं आ रहा है वेकर इसका सी ट्वीट क्या है चोटा चोटा खराब गया मेरा कम्प्यूटर नहीं ठीक है च्छान चंट्रोल डी दबाया तो इस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूं इसका फॉंटर नट पुरा कुछ ठीक है ऐसा पुरा मजा नहीं आ रहा है इसका टाइटल पार देखिए ऐसा हो गया नहीं मजा रहा है ना बिगड़ गया खराब हो गया मेरा कम्प्यूटर अब मैं कैसे सेट करूँ ठीक है तो ऐसे आप लोग चेंज कर लोगे ठीक है मैं आता हूँ यहां पर इस्क्रो बार कहीं दिखरा है जी? अच्छा ये है ठीक है इस्क्रोल बार को मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ यह देख लिजी То जो नॉर्मल आपको अच्छा लगे वो कर लिजे आप ठीक है अब इस क्रोल बार बन गया होगा बढ़िया यह देख लिजे नॉर्मल ठीक है तो यहां से आप पूरा जो चेंजेस कर लोगे आप ठीक है अपेरंस होगा रखा सेटिंग पूरा ठीक है जो जैसे करना है इस पर आप एक्सपरिमेंट करोगे थोड़े दिर तो फिर ठीक हो ज जाता कि इस पर एक्सपरिमेंट करूँ ठीक है तो आप लोग ऐसे करिएगा ठीक है मैं सिंपल सा क्या करूंगा इस वाले पर क्लिक कर दूंगा पूरा मेरा सेटिंग जो था फिर से आ जाएगा यह देखिए आ गया ना तो विंडोज का थीम था इस थीम में जो जो सेट है इसमें क्लिक कर दूंगा तो क्लासिक थीम आ जाएगा यह देख लिजे कैसा आ गया ठीक है अब इसमें मैं आपेरेंस में जाओंगा तो यह देखिए इसका डिगाई नहीं अलग है पूरा ठीक है मैसेज बॉक्स यहां से बजल सकता हूं मैं कुछ-कुछ ठीक है यह देख कर दूंगा अम् मैं तो ऐसा लगा जिसे भूत देख लिया किया मजाख है तो यह मुझे बिött hazard हूं भी पसंद नहीं आ रहा है ठीक है तो आप यहां से इस सबको ना जो मन करेया कर लिया करो मेरे को पसंद नहीं है ठोड़ा सा भी इसले मैं यहां पर कर दूँग कर कर दू तो यह सब आइकन अईसा कैसे दिखने लगा है लगता है ठीक से अपला ही नहीं हुआ यह आ गया अब मैं इसको अपलोगों सुनाई देर आप लोगों इस पर क्लिक करूंगा तो बोल रहा है क्रिटिकल सेक्षन शॉंड डूंड कैसा आना चाहिए यह इतना कम क्यों सुनाई दे रहा है भई छोड़िये कम दे रहा है तो अब मैं क्या करूं तो यह साउंड विंडोज का कैसा होगा ठीक है वह ही बता रहा है यह टेस्ट कर सकते हो आप यहां से साउंड डिका रिकषर्डिंग वगर रखा है तो इस फिकर हेड्पोन ओकर लगाए ओ थो ठीक है कमनी केसं सोगर रखा है यह दू न नथिंग बागी झाए इरर आता है तो कैसा साउंड आता है हाड़वयर को रिमूब किया तो एस एसमें होगा यह डिफॉल्ट क्या होगा वो अलग है डिफॉल्ट विंडोज पे क्लिक किया तो बोल रहा है मैं बोल दिया येस ठीक है नहीं नहीं ये देखिए एरर आएगा तो ऐसा आएगा तो ये साउंड का सिटिंग है आप लोग इसमें करो एक्सपेरिमेंट क्या अब मालीजे कुछ निकाला आपने ठीक है तो एक सेकेंड का है तो ठीक है तो ठीक है यहाँ पर ब्राउज बटन यहाँ पर प्लिक करिए और इस फॉर्मेट में जो सॉंग है उसको आप सेलेक्ट करके ओपन कर लिजे हो जाएगा ठीक है अब इनकमिंग कॉल है यही सांड आएगा ठीक है और आप चाहिए तो उदल जायागा ठीक है तो यहाँ से आप जो सांड चाहें वो हो जाएगा ठीक है जिसके लिए से आन हुगा ठीक है इसका है इसमें तो sound कुछ आता नहीं ठीक है इस टार्ट ने भी कह सा डबल क्लिक आप करते हैं तो कुछ खुलता है ना तो उसका ये है ठीक है मैं सो करता हूँ cancel ये देख बज रहा है बज रहा है ना आपको तो सुनाई नहीं दे रहा होगा ठीक है मैं इसको बदलना चाह रहा हूँ तो कैसे बदलूँगा जी फिर से यहीं पे आऊँगा sound पे आऊँगा और किदर है इदर नेविगेशन वाला भूल मत जाओं मै पदा नहीं कहा गया नेविगेशन वाला कहीं गया होगा मैर को नहीं मालूम इसको नहीं मालूम इस्टार्ट नेविगेशन यही है आपको आपको बदल दूँगा तो बदल जागा जी लेकिन मेर कोई अच्छा लग रहा है कुछ और घ्याव बदल हों गया ना你 मजह नहीं हा रहा है ठीक है तो आप इस तरह से साउंड बदल होगे और वडरा है पदल रहा हूं ना बैक कर रहा हूं तो, ठीक है, तो इसी तरह से आप बदल सकते हो इस तरह से साउंड, मैंने एक ठोब दिखाया आपको, बाकी आप इसी तरह से बदल सकते हो, ए टन टन घंटी मुझे मज़ा नहीं आ रहा है, ठीक है, फिर भी एडजेट्स तो करना पड़ेगा, मैंने बदल जो रखा है, अब दुबारा मैं कहां से वो नेविगेशन वाला साउंड हो जो हूँ, इसमें, ठीक है, छोड़िए इसको हटा देते हैं, साउंड आपने देखिए, स्क्रीन सेवर है, ठीक है, नन किया हुआ है, टेक्स्ट कर देंगे तो क्या आएगा, प्रिव्यू ऐसा, ठीक है, सेटिंग में जाएगे, आप सेटिंग कर सकते हैं, इसका टाइम आप सेट करना चाहते हैं, तो टाइम आएगा वहाँ पे कस्टम है, यहाँ पे मैं विंडोस 7 को हटा देता हूँ, क्यों रहेगा विंडोस 7, मैं चाहता हूँ यह हो, फॉंट का साइज मैच वाइस करूंगा ये हो ये हो या कौन सा हो मैंने बोल दिया ये वाला होना चाहिए बोल्ड होना चाहिए तो बोल्ड होगा आग राजूलेशन कितना होना चाहिए नॉर्मली छोड़ता हूं मैं ये इतना ही होना चाहिए spinner हाँ ठीक है घूमना चाहिए यह motion का बात करा है कि घूमेगा कैसे मैंने इसको यह कर दिया या फिर यह कर दिया या फिर कुछ और कर दूँगा ठीक है preview पे click कर दूँगा तो preview हो जागा color कैसा होना चाहिए solid होना चाहिए texture होना चाहिए reflection होना चाहिए कस्टम रिफ्लेक्शन करेंगे तो यहां पे च्वाइस कर लेंगे कस्टम ठीक है कर छोड़िये मैं नहीं कर रहा हूँगे सब मैं कर दिया डिस्पले सेटिंग में जाओंगा तो यहां से देखिए बता रहा है कि डिसेबल या इनेबल हो सकता है आपके कुछ computer में ना काम करे ये ठीक तो उसका कारण क्या होगा आपके computer में graphics का driver या graphic card नहीं है preview करूंगा तो यह देखिए इसा घूम रहा है नँ अब एक कितना minute वेट कर आए ठीक यहां पे एक minute लिखा हुआ है जी ठीक है मैं इसको कर देता हूँ एक मिनट के बाद on resume display logon screen इसको मैं करके छोड़ दूँगा तो क्या होगा एक screen से फर चलने लएगा ठीक है यह देखे चल रहा है ना फिर से click करूँगा मैं इसको ओके मैं कर दूँगा तो एक मिनट बाद जो ही यह चलना शुरू हो जाएगा देख लें क्या करके पक्का एक मिनट टाइम बरबाद होगा लेकर होने दो कौन सा हम इस एक मिनट में छोड़ जो पर बादल थाम लेंगे चलो भाई जल्दी से आजाओ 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 एक मिनट टाइम इस्टार्ट कर तो एक मिनट जैसे ही खतम होगा बताना मैं छू नहीं रहा हूँ छूँँगा तो नहीं होगा एक मिनृट नहीं पीता किया अब तक भिज की बिच जाना चाहिए था जी अब तक तो इतना जाता होटा है क्या एक मिनट कि एक पीट में चाट सिकंड होते हैं ना सभी बात ज्याइठ सुझन होता है एक पर दूदी है कि एक शगंधा भीच जायाएगा अभी कितना से इसकेंड हो गया है ति वह मतलब दस डिस से केंड में में पर गोंने लगा अच्छासत में गूमने लगा मेरेको तो यकीन है नहीं हो रहा है कि मैं इतना बड़ा इन्वेंशन कर दिया सभी बात है ना खर छोड़िये इसको यह तो बड़ा छोटा चीज है बबल्स आने चाहिए तो बबल्स ऐसे आएंगे इस तरह से अपने यहाप एक मिनिट बाद ऐसे निकलने लगेंगे ठीक है इसमें और कुछ करेंगे तो यह आजाएगा यह देख लिजा इसे घूमेगा ठीक है इसक्रीन से बड़ यह आएगा फोटो अगर कुछ आपने कुछ सेलेक्ट कर रखा होगा फोटो तो इस तरह से फोटो आना शुरूँ जाएगा ठीक है यह देखिए बदल रहा है यह बदलेगा भी तो इस तरह से फोटो आएगा ठीक है अब सेटिंग में जाऊँगा क्लिक करूँगा तो मैं ब्राउज कर लूँगा फोटो कौन सा फोटो आना चाहिए जी तो आएगा इस स्पीड कितना होना चाहिए मैं फास्ट करके कर दूँगा ओके ठीक है तो यह देख लिजे अब फास्ट का मतलब इतने ही फास्ट इसको मालूम नहीं है कितना स्लू है यह ठीक है पहले से तो जल्दी यह जल्दी चल रहा है तो ऐसा जो है आप ले लाओ गए ठीक है उसके बाद यह पावर है चेंज पावर सेटिंग यहां से भी आप पावर मै मैं नन करके कर दूंगा ओके तो यह स्क्रीन सेवर बगर यहां से आप कर लोगे ठीक तो यह चीज़ें तो समझ में आ गया ना इस्क्रीन सेवर बगर कैसे करना है हाँ चलिए जी यह वाला खतम हो गया हम लोग काम करते हैं इस वाले मेन्यूज पर ठीक चलिए यहां पर आता हूँ मैं इस पर मैं क्लिक करता हूँ ना तो क्या हो रहा है यह सारे प्रोग्राम सा रहे हैं ठीक है प्रोग्राम यह क्यों आ रहा है क्योंकि इस्टॉल है इसमें और जो मैं बार-बार रेसेंटली यूज करता हूँ वो सारा प्रोग्राम जो है यहाँ पे आ जाता है ठिक यहाँ पे भी कुछ प्रोग्राम आ रहे हैं यहाँ पे कौन सा प्रोग्राम आ रहे हैं जो मैं चाहूंगा वो program यहाँ पे आएगा ठिक तो यहाँ पे जो program आएगा मैं right click करूंगा और इसो कर दूंगा pin ठिक pin to start menu क्लिक कर दिया अब यह देखिए अब इसमें उपर underline लग गया न यह जो है हमेशा यहाँ पे दिखाई देगा अब यहाँ से यह नहीं हटेगा ठिक यह पिंड हो गया पूरा जैसे whatsapp में आप पिंड करते हो न उपर एक message message को नहीं कोई किसी का चर्ट जिसका चर्ट आप बार बार देखते हैं उपर पिंड करके छोड़ते हैं कि वो टॉप में दीखे वैसे इसको आप पिंड कर दोगे तो यह टॉप में दीखेगा मैं इसको अन पिंड कर दे रहा हूँ ठीक है अब आप चाहते हो कि जैसे यह Google Chrome यहाँ पे दिख रहा है न हमेशा के लिए दिखी रहा है तो इसी तरह से आप इसको right click करो इसो कर दो पिंड आ गया यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो दिखाई देने लएगा फिर यह ठीक है यह देख लीजिए पर right click करके unpin पे क्लिक कर दूँगा तो यह गयब हो जाएगा तो इस तरह से आप पिंड कर सकते हो इसमें ठीक है उसके बाद इसमें जब आओगे तो इधर recent में जो जो फाइल आपने open किया यहाँ पे दिखाई देने लेगा आपका ठीक है अब फिर से मैं आता हूँ start menu में आल प्रोग्राम पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो जो software install है आपके computer में वो सब दिखाई देने लेगे ऐसे ठीक है जैसे आप लोग यही पे आके na image office खोलते थे ऐसे तो यहाँ से जो software install है वो सारा software यहाँ से आप देख लेंगे हम लोग इसको customization करते है थोड़ा सा ठीक start menu का इसको customization करते है अब इसमें मैं इसको click करूँगा तो यह user वाला खुल जाएगा ठीक है यहाँ पे खोलूँगा तो document वाला folder खुलेगा ठीक है music खुलेगा यहाँ पे click करूँगा तो game से हम सोगा और खुलेगा यह देखिए ठीक है पर मैं game का भी रोधी हूँ मैं game खे channel खुलेगा मतलब यहाँ पे पूरा list जो है आ रहा है ठीक मैं क्या चाहता हूँ कि यह game तो यहाँ पे होना नहीं चाहिए ठीक चलिए जी right click करूँगा मैं यहाँ पे आके ऐसे properties में मैं चला जाऊँगा ठीक फिर मैं क्या करूँगा इस customization पे click करूँगा ठीक है फिर मैं game क यहाँ पे बोल रहा है माई computer display as a link तो ऐसा दिखाना है कि माई computer में click करें तो सिधा यह खुल जाए ठीक है उसके बाद display as a menu इस पे मैं click करूँगा और कर दूँगा ok तो क्या होगा यह हुआ नहीं किया इसमें अच्छा ok करूँ यह देखिए यहाँ पे मैं control panel पे थोड़ी किया था control panel पे हो गया क्या लगता है मैंने ध्यान नहीं दिया करता हूँ मैं क्या अच्छा control panel पे ही मैं कर दिया इसको यही रख दो इसको करता हूँ मैं display जा मैंने माई computer को ठीक है कर दिया ok कर दिया यहाँ पे apply में ठीक है अब क्या हो रहा है यहाँ पे mouse मैं लाओंगा तो यहाँ पे open हो रहा है drive कि क्यों से drive में जाना है जो मैं drive का यहाँ पे नाम सेलेक्ट करूँगा वो drive खुल जाएगा ठीक तो इस तरह से आप लोग कर लोगे अब don't display में मैं click कर दूँगा तो क्या होगा ok apply ठीक यह देखिए अब यहाँ पे गायव हो गया ना तो इसी तरह से आप क्या करोगे इसको देख लोगे ठीक अब मैं इसको display as a link करूँगा ठीक है और मैं game को हटाना चाह रहा था इधर game कहा है यह है मैं कर दूँगा don't display नहीं दिखना चाहिए मेरे को ok पे click करूँगा apply पे click कर दूँगा यहाँ पे से game गायब हो गया ठेक control panel है इस पर click करता हूँ तो इस सारा खुल जाता है ना यहाँ पे मैं क्या चाहता हूँ कि यह छोटा छोटा जो टूल है ना यह सारा यह सब कुछ टूल हुआ यहाँ पे मेरे को link जैसा दिख जाए link नहीं मतलब menus जैसा दिखे तो क्या करूँगा menus पे click कर दूंगा इस वाले पे ठीक है कर दूंगा ok ठीक है कर दूंगा यहां से apply तो यह देखिए यहाँ पे आ रहा है ना यह देखिए यहाँ पे click किया तो यह पूरा खुल गया अब मैं keyboard वाले पे click करूँगा तो keyboard में चला जाओंगा ठीक है तो यह आप इस तरह से कर लोगे, बन जाएगा आपको, यह देखिया गया, तो इसी तरह से यह होता है, ठीक है, फिर से मैं customization पे गया, बाकी जो चीजें आपको दिखाना है, हटाना है, यहाँ पे सब कुछ दिखा रहा है, आप हटा लोगे, run command पे मैं click करता हुझी, कर दिया, ok, कर दिया, apply, तो से run को हटा दूँगा, किदर था run, यह है run, कर दिया, ok, ठीक, इसके बाद फिर से मैं customization पे जाऊँगा, ठीक है, यहाँ पे बोल रहा है, number of recent program to display, start menu का size पूछ रहा है, ठीक है, मैं यहाँ 10 से अगर मैं कर दिया, 6, कर देता हूँ, ok, कर देता हूँ, apply, ठीक है, ठीक है, ठी नहीं दिखाएगा recent में, बागे कुछ नहीं दिखाएगा, ठीक, अब फिर से मैं customization पे जाऊँगा, इसको मैं छेर से फिर से 10 ही कर देता हूँ, ठीक है, इद्याराजा 10 हो जाओ, तो मैं 10 कर दिया यहाँ पे, तो आप जो है 10 हो दिखाएगा, ठीक है, तो कितना दिखाना चीओ, आप फैसला करोगे, फिर से customization पे मैं आऊँगा, number of recent item to display jump list, मतलब आप लोग समझे, दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे मैं आया, तो यहाँ पे देखे इतना रहा है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, दस्ठो है ना, यह देखिए, अब मैं कु अतमाईच पे आऊँगा, और यहाँ पे क्या कर दूँगा, जी, पांच, ठो, पांच किया, अपलाई कर दिया, अब स्टार्ट में मैं जाता हूँ यहाँ पे, यह देखे, पांच हो आगया ना, तो यह वाला recent को बता रहा था कि कितना चाहिए आपको, मैं फिर से इस बोल यहाँ पे सट डाउन दिख रहा है ना, इस पे क्लिक करेंगे तो बाकी दिखेगा, तो आप यहाँ पे का दिखाना चाहा रहे हैं, तो यहाँ पे मैं जाओंगा, सट डाउन है, मैं बोल दिया, जी, रिस्टार्ट वाला दिखेगा, ठीक है, अपलाई, यह दिखे, कर लोगे, ठीक, मैं रेको सट डाउन ही चाहिए, तो मैं सट डाउन पे क्लिक कर दिया, ठीक है, यह वही बता रहा है, इस्टोर एंड डिस्प्ले रिसेंटली ओपन प्रोग्राम, इंद इस्टार्ट मेनू, क्या मैं इस्टोर करूँ, मैं बोल दिया, जी, करो ना, कौन मन कर रहा है, तो यह टिक है, यह करेगा अब, ठीक है, तो इस्टार्ट मेनू अला तो हो क्या क्लिया, टूल बार देखते हैं अब, ठीक, कैसे होगा, राइट लेक करके, यहां से ही मैं आया था, आप तो देखे ही थे, यह आ गया टूल बार पे, ठीक है, टूल बार मतलब क् इस पर मैं क्लिक कर दूँगा, कर दूँगा, अपलाई, यहाँ पर आ गया ना, तो यही बोल रहा था वो, ठीक है, यहाँ पर देखिए, लिंक आ रहा है, ठीक है, इस पर मैं क्लिक कर दूँगा, इस पर मैं क्लिक करके, अपलाई पर क्लिक कर दूँगा, तो यहाँ पर आ ग मैं नहीं चाहता कि इसमें से कोई भी चीज़े मैं दिखाऊं iDhar trazer में क्लिक कर कर दिया, ओके, इसको पकड़ के खीच के ले गया इधर, इसको ले लाया इधर, इसको डबल क्लिक करके पकड़ के ले लाया इधर, इसको फिर पकड़ के ले गया इधर, तो इस चला जाएगा, फिर इसको पकड़ के ले लाया नीचे, इसको कर दिया, ऐसे, इसको कर दिया, ऐसे, ठीक, तो आप ऐसे कर लोगे, बड़ा असान काम है, ठीक, इसको पकड़ा के खीच के लेलाया नीचे, राइट क्लिक करके लॉक दटास्क बार के हाँ से भी होता है, ठीक है, लॉक कर दूँगा तो अब इसको कहीं खीच-थाज़ के लेजा नहीं सकता, Right clicker करके जाओंगा मैं मैं property में ठीक है तो यही है Lock taskbar का मतलब ठीक यहां है Auto hide the taskbar इसपर मैं click करके कर दूँगा Ok यह देखिया अपने आप hide हो गया मैद ले जाओंगा mouse यहाँ तो यह दिखाई देगा अन्य था अपने आप hide हो जाया करेगा तो इसी तरह से यह हाइड हो जाया करेंगा तो यह देने लगे गा तो यह है आटो हैड का मतलब ठेक है कर देता हूं अब यह पर्मानेट दिखेगा अब यह जो है बड़ा बड़ा आइकन दिख रहा है ना इसको कैसे छोटा करोगे आप लोग यह देखिए यूज स्मॉल आइकन पर मैं क्लिक करके अपलाई करूंगा तो यह देखे छोटा छोटा दिखने लगा मुझे यह पसंद नहीं है मैं अपलाई करूंगा तो लेफ्ट में करागए ठीक है राइट में चाहता हूँ जिस तो अपलाई क्लिक करूंगा राइट पकर कर तो इधर चला गएगा टॉप में चाहता हूँ तो टॉप में मैं क्लिक करके OK कर दूँगा तो ऊपर चला गया मजा नहीं आ रहा है न ऊपर दिख रहा है इधर जाओंगा मैं कहुंगा बाई बॉटम मेरा सही था वो ही दे दे तो मैं क्लिक कर दूँगा अपलाई पर तो नीचे दिखने लिगा यह बोल रहा है अलवाज कमबाइन हीडिन लेबल्स ठीक इसमें मैं क्लिक कर रहेगा तो क्या होगा दिखा रहा हूँ आपको यहाँ पर आया माई कंप्योटर में मैं खोल लिया ठीक है इस पर डबल Kr Creating कर दिया तो यहाँ पर है फिर से यहाँ पर आता हूँ माई कंप्योटर में जाता हूँ फिर से इसको खोल लिया आपकी बार फिर मैं मैं इमाइ कर दिया तो इसी मैं दिख रहा है ना इस पर क्लिक करता हूँ तो यह सब आ रहा है ठीक है, अब मैं इसको क्या करता हूँ, इसको कर देता हूँ, बंद, ठीक फिर से मैं right click पे जाता हूँ, property में जाता हूँ, इसको मैं कर दिया combine when taskbar is full, इसका मतलब क्या, taskbar फूल हो जा तो combine कर देना ठीक है, okay कर दिया मैं, अब देखिए, पूरा दिख रहा है ना ऐसा लंबा, मैं यहाँ पे आओंगा my computer पे आओंगा, यहाँ पे आओंगा, तो देखिए, लंबा सा दिख रहा है ऐसे, फिर यहाँ पे आओंगा, windows E दबाओंगा, तो shortcut button है, my computer का, इस पे आओंगा, यह देखिए, यह भी दिख रहा है, यह दिख रहा है ना, तो देखिए, ऐसा दिख रहा है, अब फिर मैं यहाँ पे आया, windows E दबाया, ठीक है, फिर से एप वाले में जाके minimize कर दूँगा, तो देखिए, दिख रहा है ऐसा, तो यह दिखने लगा जए, क्यों ऐसा दिख रहा है, क्योंकि हमने custom कर रखा है, प्रोपर्टी में जाओंगा, यह दो नोटिफिकेसन एरिया में पहुंच गया, प्रोपर् कब भी मत करो, याद रखना, तो अब देखो, अब फुल हो जागा, तो भी combine नहीं करेगा, ठीक, मैरे पचा आता हूँ जी, हमेसा combine करके रख, मेरे को यह लंबा चोड़ा नहीं दिखना चाहिए, भरा हुआ टास्क बार, कर दिया अपलाई, यह combine कर दिया ऐसे, ठीक, उमी इसको कुछ नहीं कर रहा हूँ, ठीक, control panel में मैं notification area को बता दूँगा, आप यहां से भी कर सकते हो, जो दिखाना है, उसको आप पकड़ के ले लाओ नीचे ना, ऐसे, उपर कर दो तो नहीं दिखाई देगा, यह ट्रे में चला गया, इसको पकड़ के ले जाओंगा, उपर ठीक, यह भी तो बताई दिया मैं, तो इसमें कोई किसी को confusion है क्या, who do I customize the taskbar, पता नहीं, यह हुए कुछ इसका मतलब, यह इस पर click करेंगे तो help help दिख जागा इधर से, मेरे कोई इसका जोरत नहीं पड़ता, ठीक है, तो बंद कर दूँ मैं इसको, तो यह taskbar को customize कैसे करन है, आप लोगों को पूरा समझ में आ गया होगा जी, आ गया नहीं आया, हाँ, एक taskbar को customize करना पूरा समझ में आ गया, wallpaper बदलना आ गया, desktop का कैसे बदला जाता है, ठीक, आ गया ना, नहीं आया, आगे चले, Windows E दबाया में, my computer खुला, Windows के बाद left arrow दबाया तो ऐसा हो गया, right arrow दबाया तो ऐसा हो गया, फिर right arrow दबाया तो ऐसा हो गया, down arrow दबाया तो ऐसा हो गया, ठीक है, पार हो गए आप तो, अब arrow दबाया तो maximize होता है, ठीक है, Windows के बाद down arrow से, पहले restore down होगा, फिर minimize कर देगा, लेकिन खुला रहेगा अगर ये तो पहले maximize करेगा ओप arrow से windows प्लस ओप arrow maximize फिर ओप क्या करेगा कुछ नहीं हो गया इसका जो करना था ठीक है तो ये ऐसे काम करेगा ठीक है इसको मैं कर देता हूँ जी बंद इस पर मैं click करूँगा जी इस पर मैं आउंगा windows के साथ लेफ्ट arrow दबाया फिर Windows E दबाया फिर इस पर click किया जी Windows के साथ जो है राइट arrow दबाया तो इधर आगया अब इसको पकड़के इसमें खीच दूंगा तो इसको पकड़के इसमें खीच दूंगा तो इसमें पिखाऌत है, प्रवार इस reproductive भार बसे मतव्णु क्याता बें। ठीक है तो इसको पकड़के जो एक हीच के इधर ले लाओंगा उधर ले जाओंगा इधर लाइबरेरी वगरा पुरा दिख रहा है कहां जाना है इसमें जाना है या फिर इसमें जाना है इसमें जाना है इसमें जाना है या इसमें जाना है ठीक है तो इस सारा जो है जो मन करे जहां मन करें आप ऐसे जा सकते हैं, ठीक है, अब यहां पे क्लिक करें, इस पे डबर क्लिक किया तो खुल गया, ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि यह नया विंडो में खुले, तो control प्लस क्लिक कर दूँगा, तो यह देखें, खुल गया, यह नया विंडो है, यह पीछला विंडो यह है, ठीक है, फिर इसमें मैं क्लिक करके control एंटर वारूँगा, तो यह देखें, नया विंडो में खुल गया, यह देख लिजिए, ठीक है, तो new विंडो में खुलना है, तो ऐसे आप खुल लोगे, ठीक है, ऐसे करूँगा, मैं document में आऊँगा, right click करूँगा, यह होगा, प्रोपर्टी में चला जाओँगा, तो प्रोपर्टी पुरा दिखने लेगा, ठीक है, माई computer आप खुल लोगे वैसे, मैं इसमें आता हूँ, ठीक है, फिर आता हूँ इसमें, ठीक है, फाइल पे अगर right click करूँगा, तो यह यह option खुलेगा, open पे click करूँगा, तो नया बनाएगा, प्रिंट करूँगा, तो प्रिंट होगा, open share with Skype करूँगा, तो Skype से share हो जाएगा, open with पे click करूँगा, तो कई सारे option खुलने लगेंगे, कि Excel से open करना है, या किसी और file से open करना है, ठीक है, यही है, बाकी तो इसमें कुछ है नहीं, ठीक है, उसके बाद folder को थोड़ा देखता हूँ, new करेंगे, right click करके, new पे जाके folder आप बना सकते हूँ, इसमें कुछ रख सकते हूँ, control, shift, n दबाओगे, तो भी ये folder बन जाएगा, मैं delete करूँगा, तो ये delete हो जाएगा, ठीक है, delete से मुझे याद आया, ये concept होता है, recycle bin का, ठीक, इसका recycle bin का क्य मैं अभी तुरंट नहीं बता रहा हूँ आपको, ठीक, इसके पीछे का क्या विज्ञान है, कैसे काम करता है, तुरंट नहीं बता रहा हूँ, मैं अभी, ठीक है, बस आप अभी इतना जानलो, कि कोई भी file, ठीक है, इस पर click किया, delete button पर click कर रहा हूँ तो बोल रहा है, are you sure you want to move this file to recycle bin मैं बोल दिया डिलीट कर दो तो recycle bin में delete होगे recycle bin में चला गया ठीक है ध्यान से सुनो आप लोग इस पे मैं आया अब यहां से भी delete कर दूँगा यहां से जाके तो यह permanent जो है delete हो जाएगा ठीक है लेकिन इसको select के restore item कर दूँगा तो recycle bin में जो delete होगा थो वापस यहां पर आ गया ठीक है लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि मैं recycle bin में जाके delete नहीं करना चाहता मैं चाहता हूँ कि इसको delete करो और हमेशा के लिए gap हो जा तो क्या करोगे shift के साथ delete बटन दबादो तो बोल रहा है you are sure permanent delete मैं yes कर दूँगा तो delete हो जाएगा ठीक या फिर shift के साथ right click करेंगे और यहां से आके delete पे click कर देंगे तो delete हो जाएगा ठीक है shift के साथ मैं right click किया delete button पे click किया और यहां पे ok पे click करूँगा तो delete कर देगा यह permanent ठीक तो delete normal अगर आप करेंगे तो क्या होगा recycle bin में जाएगा shift के साथ अगर delete करेंगे तो permanent delete हो जाएगा ठीक है मैं क्या चाहता हूँ बिना shift दबाएगे डिलीट करें तो चल जाए recycle bin में मुझसे कभी पूछे ही न ठीक ऐसा भी हो सकता है ठीक लेकिन मैं अभी नहीं बता रहा हूँ ठीक उसको बताऊंगा थोड़ा सा और मैं बताने के बाद ठीक है कोई folder में बनाया हूँ क्या इंटर ठीक right click किया मैं जाता हूँ यहाँ से property में rename करूँगा तो इसका नाम बदल सकता हूँ मैं ऐसे यहाँ से ठीक है copy, cut, paste यहाँ से हो सकता है delete करूँगा तो delete हो जागा rename करूँगा तो नाम बदलेगा open करूँगा तो open हो जाएगा यह folder ठीक है फिर से इसी folder पे आके right click करके जाता हूँ properties में ठीक तो क्या होगा यहाँ पे दिखाएगा property general में बता रहा है file का name यह है, location यह बना कहाँ पे है ठीक है इसका 0 byte इसका size है size on dix है, मतलब यह खाली folder है, ठीक है भरा हुआ folder आथा तो क्या होता जैसे यह एक website में बना रहा था तो इसमें मैं क्लिक करूँगा तो यह बोल रहा है कि यह 5 MB का है ठीक है, इसका size इतना है content, इतना file इसके अंदर है इतना folder है इसके अंदर यह बना कब था, तो इतने समय, इतने date time को यह बना था क्या बोल रहा है, read only ठीक है, क्या तुम चाहते हो कि सिर्फ इसको पढ़ें, तो यह पढ़ेगा ठीक है यह hidden है आपको folder hide करना मैं बताया था hide करना, so करना, जैसे माल लीज़ें कि इस folder को छूपाना है मेरे को तो क्या करिएगा आप, right click करिए properties में जाएए, hidden पे click करके कर दीजिए, okay और फिर कर दूँगा, मैं बोल रहा है, change apply कर दूँँ पारे सब पोल्डर में बोल दे कर दे ना, काई को इतना लेट लगा रहा है हो, यह hide हो गया, ठीक अब यह नहीं दीखेगा, इस folder को दिखाना है तो क्या करूँगा, करूँगा, इसको open, organization में जाओंगा, folder option में जाओंगा, views पे जाओंगा, जाओंगा, so hidden folder and file, okay, कर दूँ होगा, hide यहां से जो है, दूबारा इसका setting ऐसे कर दूँगा, ठीक है, तू भी अब यह दिखेगा, folder hide करना आपको आ गया, आ गया ना, चलिए जी जब folder hide करना आ गया आपको तो, नहीं आया, right click, क्या से इस? क्या मतलब है, आप folder hide नहीं किया है, आपने फिर भी तो आपके computer में जगा है, रखिए, देखिए, folder जब hide होता है ना, तो खाली दिखाई नहीं देता, folder तो रहता ही है computer में, hide करने से computer का space खाली नहीं होगा, ठीक है, अच्छा, आप चाहते हैं कि यहां पे अब दिख नही रहा है, तो यहां पे मैं किसी और चीज़ को ऐसे रख दूँ, तो रख लीजिये ना, आपको कौन रोक रहा है, रख लीजिये, इसके उपर ही मैं ऐसे कर दिया, तो यह नीचे चला गया, भई, यह जब hide हुआ, तो यह मान लीजे, खाली जगा हो गया, यह वाला ठीक है, यहां पे लिला यह ऐसे, इसको जब आप सो कराएंगे तो क्या होगा, यह कहीं और दिखने लगेगा, और क्या, यही होगा न, यहां तो यह रख सकते हैं, क्यों नहीं रख सकते हैं, कौन सा इसको यह hide कर दिये, जगा खाली है, रख दो वहाँ पर, क्या दिक्कत है, ठीक, तो hide करना आ गया, सबको so कराना आ गया, ठीक है, advance में जाओंगा, तो क्या है, compress वगर का है, इसको आप मत पढ़ो, ठीक है, encryption data, content, secure data, ठीक है, बताओंगा मैं कभी, ठीक है, मुझे अगर याद रहा तो, क्यूंकि अभी बताओंगा, तो आपको confusion हो जाएगा, sharing में आता हूँ, ठीक है, share किया, share किसको करना चाते हो, cable अगर लगा के कोई और computer में connect किये रहता, तो share हो जाता, ठीक है, कोशिज करूंगा कि साइद एकात cable हो यहाँ पे network का, ठीक है, तो एक cable को, एक computer को, दूसरे computer से connect करके network के तो, कैसे file folder sharing होता है, मैं बता दू, sharing option में जाएंगे, तो यहाँ से share this folder पे click करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे permission वगर देंगे, क्या-क्या read करने का सिर्फ permission रहेगा, कि change भी कर सकता है, या full control रहेगा, change में click करूंगा, तो मार देगा delete वगर अभी, ठीक है, permission को थोड़े देर में पढ़ेंगे हम, ठीक है, network sharing center यहाँ से खुल जाएगा, बताएंगा मैं थोड़े बात में इसको, ठीक है, security center है यहाँ पे, यह security कर रहा है, ठीक है, जैसे माल दीजी यह इतने सारे user है, ठीक है, मैं इसको close करता हूँ, फिर से इसको मैं करता हूँ, open, नहीं, open नहीं, properties में जाता हूँ, ठीक है, security में जा control है, मैं चाप बोलता हूँ कि, to change permission, click edit, click किया, ठीक है, अब जो system नाम का है न, इसको तो मैं जी, यह कर दिया, ठीक, कर दिया, ओके, यह लंबा चोड़ा warning का message दे रहा है, मैं बोला, कोई दिक्कत नहीं है, कर दे, ठीक है, अब यह सब deny हो गया, कर दिया, ओके, अब इसको मैं आता हूँ, करता हूँ, delete, ठीक, पार हो गया यह, क्यों पार हो गया जी, यह मेरा user name है, ठीक है, मैं restore कर लेता हूँ, restore item, ठीक है, ओ system को मैंने permission जोई deny किया था, फिर से आता हूँ property में, ठीक है, system है, इस user से मैं login था न, अब देखते हैं, इसको क्या दिक्कत है, यह administrator के लिए है, ठीक है, user दो तरह के होते है, administrator और standards, ठीक है, user के type मैं बताऊंगा, ठीक है, यह है administrator user, ठीक है, मैं इसी पे आता हूँ, कर देता हूँ, deny, ठीक है, okay, ठीक, यह है, edit किया, इसको भी, ठीक है, जी, चलो, यह तो हुई जाएगा अभी भी, ठीक है, मैं restore करता हूँ, जो मैं चाहा, वो नहीं किया, यहाँ से आप बदल दोगे, क्या है, permission, पुल कंट्रोल, नाइट, ओके, चेंज पर, छोड़िये, यहाँ पर मैं नहीं कुछ छेड़ चाड़ करूँगा, ठीक है, पता नहीं, मेरा ही परमिसन गाइब हो जायतो, क्यों? अब डिनाइड, सब कुछ अलावू है इसको, ठीक है, इसको डिनाइड, सब कुछ कर देना चाहिए मेरे को, ठीक है, ओके, एड, परमिसन खतम क्यों नहीं हो रहा है इसका आखिर, यह तो बहुत मजा कर रहा है मेरे साथ, यह देखिए, मजा यह नहीं कर रहा है, दिमाग मेरा खराब हो रहा है मेरे को select इसको करना चाहिए था अब इस पे मैं click करूँगा कर दूँगा जी ओके अब ये deny कर दिया इस पे आता हूँ अब मैं इसको करता हूँ delete ठीक है delete हो जाएगा कर दे भाई बोल रहा है you need provide administrator permission to delete this folder अब मैं continue कर दूँगा न तो देख लो जी क्या हो जाएगा ठीक है देख लो ये करने नहीं दे रहा है मेरे को delete बोल रहा है permission तो है नहीं कहां से कर दूँगा ठीक है ये delete नहीं हो रहा है फिर से मैं right click करके जाओंगा properties में ठीक है जाओंगा यहाँ पे edit इसको करूँगा इसको जो है सारा permission खतम कर दूँगा इसका ठीक है ओके ये बोल रहा है continue कर दूँगा एडिश्टेटर वाले में आया edit किया ठीक है ये जो permissions है denied वाला सारा permissions हो में कर दूँगा खतम ठीक और फिर क्या करूँगा जी ये लीजी है जी हो गया कर दिया ओके ठीक मैं किस पे था edit किस में आता हूँ मैं ठीक है सब परमिसन जोए हटा दो ठीक है कर दिया ओके फिर से कर दूँगा ओके तो अब ये देखिए अब ये देलिट हो जायागा जी अब देलिट करूंगा तो यह नहीं डिलीट होना चाहिए जी ठीक है कर दूँगा OK ठीक है तो अब यह डिलीट में इसको चाह कर भी नहीं कर सकता ठीक है यह देखे नहीं होगा ठीक है तो यह इसी तरह से आप क्या करोगे जो important data होगा उसका जो यह permission आप वापस ले लोगे इसको मैं सारा परमिसन देता हूं जो है OK ठीक मालीजे यह फाइल कुछ है क्या ऐसा फाइल इस फाइल पर को भी मैं परमिसन खताब कर देता हूं ठीक है इस पर आऊँगा मैं यही हुना इस पर आऊँगा कर दूँगा इसको select ठीक है okay पर click किया चलो जी हो गया permission इसका gap कर दिया सारा permission ले लिया मैं ठीक है यह अब बोल रहा है excel can't open this file because format extension not value पता नहीं क्या क्या बोल रहा है यह लंबा चोड़ा खुलने ही नहीं दे रहा है यह तो क्यों जी मैंने permission इसका loot लिया ठीक है अब यह delete भी नहीं होगा ठीक है नहीं हो रहा है न delete लेकिन फिर से इसी पर आता हूँ right click करता हूँ आता हूँ मैं properties पर अब इसका मैं क्या करता हूँ security में जाता हूँ system में edit फिर इसमें आता हूँ बोलता हूँ कि ये क्या क्या कर सके जी एक खाली क्या करे रीड कर सके ठीक है बाकी कुछ ना कर सके ठीक है इसका permission मैं वापस ले लू ठीक है read and execute ठीक है तो ये मैं कर दिया ठीक है ok कर दिया जी ok अब इस पर double click करूँगा तो क्या corrupted file ये file corrupted कैसे हो सकता है मैं permission इसका हटाया इसलिए क्या चलिए जी सारा दे देता हूँ permission सारा इसका जो permission था वापस में दे दिया ये देखिए अब खुल रहा है तो इसका loot low के permission आपको नहीं आया permission आप चाहोगे तो file open होगा नहीं चाहोगे तो नहीं open होगा आप चाहोगे तो delete होगा नहीं चाहोगे तो डिलेट नहीं होगा ठीक है, ऐसे इसका भी किसी भी चीज का पर्मिसन आप ऐसे देख सकते हो ठीक है, security में जाओ पर्मिसन्स वगर यहां से, जिस user का पर्मिसन आपको लूटना है लूटलो, देना है, दे दो ठीक है तो यह पर्मिसन्स वाला तो clear है न, नहीं है clear मैं इस फोल्डर पर राइट लिक करके करता हूँ open, नहीं, open नहीं इसको खोला इसको previous version, customization में मैं आता हूँ general item आपने, आपको वालू है, यहां पर दो, तीन फोल्डर होता है, जैसे यहां पर आऊंगा, इस पर कुछ फोल्डर है, यहां पर download my documents, बाकी बाकी चीजे तो उसी में इसको सामिल करने के लिए बोल रहा है, मैं नहीं करूँगा you want to kind of folder you know, मैं बोल दिया, general item है documents में क्लिक करूँगा, तो subfolder होगी खर इसको छोड़िए, यह नहीं है folder picture, ठीक यहां पर मैं क्लिक करूँगा, ठीक है अब यह देख लिए, फोटो हो गया खर छोड़िए, मेरे को यह पसंद नहीं है ठीक है, तो इस तरह से आप customization कर सकते हैं, मैं इसको बंद कर रहा हूँ restore default पर क्लिक कर दूँगा, तो यह गायब हो गया, डिपॉल्ट हो गया ठीक है, customization पर गया, फिर बोल रहा है यहाँ पर, folder icon ठीक है, इस पर क्लिक करूँगा जी मैं बोल दूँगा कि यह printer है ठीक, कर दिया हो के, कर दिया हो के तो यह क्या बन गया printer नहीं बना क्या क्या मजाक है, बन गया refresh किया तो, ठीक है तो इस तरह से आप folder का icon बदल लोगे, ठीक है आप कोई इसको देखेगा, डर से click नहीं करेगा ठीक है, लेकिन आप क्या करना रहे, इस पर click करना right click करके देख लेना, property वगर कि यह तो folder है, मेरे को बेकूप समझा है तो इस तरह से आप folder का icon भी बदल सकते हो, ठीक है icon बदला रहेगा, ठीक है तो आप उसको पच्चान पाओगे, बाकी लोग सायद ना पच्चान पाए, जो icon चाहो इसको दे सकते हो, ठीक है यह पेंड पौधा को भी दे सकते हो ठीक है यह भी दे सकते हो, recycle bin का icon दे दो, यह icon दे दो, यह चावी ओभी का icon दे दो, यह lock वाल icon दे दो, कि ताला वाला लगाए, आना मत इदर ठीक है यह icon भी दे सकते हो, ठीक है यह दिख रहा है थोड़ा danger type का, इस पे कोई click है नहीं करेगा ठीक है तो आप जो है, ऐसे बदल सकते हो icon folder बगर का, ठीक है change folder icons जो है, ऐसे ठीक ना मैं यह ले लेता हूँ, कर देता हूँ, ओके तो यह folder का icon जो है बदल गया, ठीक यह बंद folder है, पहले खूला था, अभी बंद हो गया ठीक है, तो इस तरह से आप folder का icon बदल लोगे, ठीक समझ में आ गया, copy paste करना आ गया आपको इस पे मैं आऊँगा documents में आऊँगा, right click करूँगा, यहां से चाहूँगा, send करने के लिए तो send कर दूँगा pain drive यहां पे सो कर रहा है send करूँगा तो चला जाएगा सारा documents मेरा, pain drive वाले folder पे मैं नहीं चाहता भेजना तो फटा दिया, ठीक है यह देखे, इसमें documents folder बन रहा था बन गया है तो मैं इसो कर दूँगा, delete मेरे को तो चाहिए नहीं, यह documents ठीक है तो यह आपका folder को कस्टमाइजेशन करने का technique है ठीक है जब my computer खोलोगे तो यहाँ पे कई सारे तो resolution मेरा थोड़ा ना कम, हाँ, आ गया, सो करने लगा यहाँ से आप folder का इस पे आता हूँ इस पे मैं क्लिक करूँगा तो कुछ ही इस तरह का आ सकता है ठीक है, इस तरह का इसको मैं करूँगा इधर folder type यहाँ पे यहाँ पे मैं type पे क्लिक करूँगा तो मैं चाहता हूँ कि ये file दिखे तो ये file दिखेगा फिर मैं चाहता हूँ कि ये file दिखेगा ठीक है, तो यहाँ से folder का type के आधार पे आप text document पे क्लिक करूँगा तो text document दिख रहा है तो इस तरह से आप जो चाहो फाइल का टाइप होगर सेलेक्ट कर सकते हो ठीक है और फिर आएगा ठीक कंट्रोल दबाओ और माउस का जो स्क्रोल बटन है ठीक है उसको अगर आगे पीछे घुमाओगे तो भी इसका आइकन जो है बड़ा छोटा दिखेगा यह देखे जी मैं इसको उपर नीचे करूँगा अशे तो दिखाई दे रहा है यह ठीक है आपको जो पसंद है जी वो रख लीजी या ठीक है मेरे को यह पसंद है मैं यह रखता हूँ ठीक है मैं और्गनाइज पर क्लिक करेंगे कट कॉपी पेश्ट वगर का है यह लियाउड बोल रहा है मेनू बार सो करना चाहिए उपर इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मेनू बार वगर अलगा सो करने यह देख लीजे फोल्डर ओप्सन यहाँ से भी क्लिक करेंगे तो आएगा व्यूज में कौन सा देखना है मेडियम आइकन लार्ज आइकन इस्टेटस यहाँ पर इस्टेटस आ रहा है ठीक है एकस्प्लोर रिसर्च वगर करेंगे तो यह देखे इधर कुछ आ गया मेरे को नहीं जरूरत है ठीक है सौर्टिंग वगर का चोई इस डीटेल्स ठीक है तो डीटेल्स में आपको क्या-क्या चाहिए वो डीटेल्स यहाँ पर जैसे नेम है, डेट है, मोडिफाई, साइज ठीक तो यहाँ पर देखे वही वही डीटेल्स आ रहा है आ रहा है ना इधर आप चाहेंगे तो आप बढ़ा देंगे content पे click करेंगे तो ये देखिए आ रहा है इधर date weight फुरा ठीक है मेरे को नहीं मालूख पसंद है ये views में मैं जाओंगा sorting आप चाहते हैं तो sorting कर दीजे, grouping चाहते हैं तो name के according, date के according, type के according sorting अगरा कर देते हैं रिफ्रेस पे click करेंगे तो रिफ्रेस हो गया ठीक है जहां पे move to folder ये जो folder selected है इसको copy करना चाहते है move करना चाहते हैं, copy मैं click करूँगा तो यहां पे आजाएगा option कि किसमें copy करना चाहरे हो select करके, कर देंगे ok, ठीक है इस पे आओँगा, folder को select करूँगा कर दूँगा, copy तो हो जाएगा, copy ठीक है file में जो selected है उसके related यहां पे दिखा रहा है close पे click करेंगे तो close हो गया पूरा मजानी आया ठीक है, इस पे आगया ठीक है, ये close पे click कर दूँगा, तो close हो जाएगा new पे जाओँगा, तो folder ओडर इस सब बनाने के लिए option देगा, ठीक है तो यही है Windows operating system में यहां पे click करूँगा, तो यहां पे जो खुला है वो दिखा रहा है, बैक पे click करूँगा, तो computer पे आजाओगा यहां पे आजाओगा यहां पे आजाओगा अब यहां पे click करूँगा, तो पूरा folder दिखा रहा है कि इसमें जाना चाहरा हूँ, मैं computer में जाना चाहरा हूँ, तो computer में आ गया इसमें आओँगा, तो इसमें आ जाओँगा आपको गाना वीडियोगा टालना है ना computer में क्या करोगे, पेंड्राइब अपना लाओगे और पेंड्राइब इसमें लगा दोगे, ठीक यह paste हो जागा, तो गाना वीडियो ऐसे ही डालते हैं, आप भी डाल सकते हो, ठीक है बोला जाता है कि memory card जब यह पेंड्राइब आप निकाल रहे हैं तो eject कर दिया करिए तो आप यहां से eject कर दो ताकि safely निकल सके प्रोपर्टी में जाएंगे तो पेंड्राइब का प्रोपर्टी दिखाएगा यहां से, ठीक है टोटल uses इतना है, free space इतना है, टोटल capacity इतना है, ठीक है बाकि इसका tool, hardware, sharing, मेरा यह लगा हुआ है इतना, एक 60 है 256 GB का यह लगा हुआ है, पेंड्राइब, यह लगा हुआ है, hardx, ठीक है, तो वो टोटल दिखा रहा है मेरे में hardware, ठीक है sharing के लिए वो बताया ही था कि networking वोगर अपे भी share कर सकते हैं, ठीक है boot ready, customization में यहां से भी आप customize वगर कुछ करोगे, मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, निकाल देता हूँ format करना है pen drive, तो कैसे करोगे बताया, मैं नहीं बताया right click पे गया, format पे click कर दूँगा, तो pen drive format हो जाएगा पूरा, जिससे आप कुछ delete कर रहे हैं, ठीक है, delete हो नहीं रहा है ठीक है, कुछ problem आ रहा है, पूरा format मार दो सीधा pen drive, ठीक है इस पे click कर देंगे, तो इसके related इधर भी कुछ कुछ option आ जा रहा है ठीक है, system property देखना है, तो आप कैसे देखोगे, यहां पे system property देख लोगे यहां फिर my computer पे right click करके जाओ, तो property देख लो, ठीक है यहां पे दिखा देगा कौन सा windows है, copyright यह सब दिखा रहा है, service pack दिखा रहा है, dell manufacture है प्रोसेसर कौन सा है, तो दिखा रहा है कि i3 का processor है, fourth का generation है यह जो fourth है यह generation बता रहा है, ठीक है यह जितना भी दिखा रहे है, पहला वाला जो रहत है, वो generation होता है बोल रहा है, installation memory, मतलब RAM, RAM कितना GB है जी, यह 2GB का RAM है, लगा हुआ ठीक है, यह windows activated question के लिए related बता रहा है तो यहां से आप system के बारे में पढ़ लोगे, system property देख लोगे, ठीक है फिर manage होगर अपे भी जाकर मैं बताऊंगा, पर अभी नहीं बता रहा हूँ यहां पे मैं आऊंगा, right click करके delete कर दिया जी, permanently delete हो गया अब का करूं जी, right click करूंगा, जाऊंगा personalize पे, फिर जाऊंगा desktop icon पे फिर my computer को select करके ले लाऊंगा, तो यह देखिया आ गया, आ गया ना, तो ऐसे आप लाया करोगे यहां पे आऊगे, rename करोगे, मैं rename करके यहां पे, यह कर दिया तो rename हो गया, ठीक है तो यह इस तरह से आप rename कर लोगे, मैं organize पे आऊंगा, layout पे आऊंगा, ठीक है फिर से menu bar वगर पर आओंगा मैं menu bar दिखना चाहिए नहीं दिखना चाहिए नहीं दिखना चाहिए नहीं दिखेगा ठीक है फिर मैं यहाँ पर आओंगा फिर कर दूँगा preview final इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर preview वगर दिखाएगा जैसे इस पे click किया, इस पे click कर दिया, ठीक है, तो इसके related इसर टेक्ट बहुत दिख रहा है, पूरा है, देख लीजे, ठीक है, इस पे click करोंगा तो एकसल में टेबल उबल कुछ बना हुआ है तो ये दिखने लगा इदा है इस पे क्लिक कर दूँगा पासवर्ड उसल तो नहीं नमाई कहीं रखा चलो नहीं है पासवर्ड हो गए नहीं रखाओंगा क्लिक कर दूँगा तो मेरा बच जाएगा अच्छे से तो यह देखिए तो यह preview panel है जो है यहाँ पे मैं आऊँगा preview panel को बंद कर दूँगा ठीक है फिर मैं यहाँ पे आऊँगा layout में navigation panel है इसको खतम कर दिया तो इधर वाला भी पार हो गया फिर से मैं इधर आऊँगा navigation panel मुझे पसंद है मैं रखूँगा तो इधर रख इसको मैं फिर धर आऊँगा यह बोड़ इटेल पैनल क्लिक कर दूँगा तो इनीचे वाला जब पार हो गया इस पर क्लिक करेंगे तो नहीं आएगा अब चाहता हूँ कि डिटेल पैनल होना से यह तो डिटेल पैनल ले लूँगा मैं यहां से ठीक है अब जब लोग कर लिख कर लेंगे कर लाइंगे कल किया करेंगे चलिए मेरे को वी एक दिन का छोटी मिलेगा मैं भी घर में आराम ज़े सोगा हर मैं था कहां यह बताओ मुझे इधर था मैं सायद अचा लेयाऊट में था ना ओ यह लेयाऊट था तो यह सब तो क्लियर यह आप लोग एक्सपरिमेंट करना इस पर मैं क्लिक करूंगा तो डेलीट करेगा जी सलेक्टेड वाले को इस पर करूंगा तो रिनेम करेगा ठीक है इस पर क्लिक करूंगा तो प्रोपरटी बताएगा ऐसे, इस पे क्लिक करूँगा, I'll select पे क्लिक करूँगा, तो I'll select कर देगा, इस पे क्लिक कर दूँगा, तो close कर देगा ठेक, folder option पे आऊँगा मैं, इस पे क्लिक करूँगा, तो क्या होगा, सबसे पहले बोल रहा है, open each folder in the same window इसका क्या मतलब है, double click किया, इसी window में खुला, double click किया, इसी window में खुला, तो इसी window में खुला, नया window नहीं open किया, अब देखिए, इस पे आऊँगा, open each folder in its on window, इस पे क्लिक करके कर दिया, okay, नया window खुल गया नया विंडो खुला नया विंडो खुला ठीक है यह देख लीजे इसका इतने सारे विंडो जो है खुल गए जो है सब नए नए विंडो में open हो रहे हैं ठीक यह देखिए अब close किया close किया अब close करूँगा तो बंद हो जागा तो यही मतलब था इसका folder option इस पर मैं इसी को रहने देता हूँ अब यह बोल रहा है single click to open item point to selected और यहाँ पे लिखा है double click to open in items, single click to select मतलब आप single click करोगे ऐसे तो खाली select होगा, double click करोगे तो open हो जाएगा, ठीक तो मैं यहाँ पे single click किया तो select होता है double click करता हूँ तो खुलता है ठीक है इस पर मैं click कर देता हूँ same window, अब इसमें मैं click करके आ के कर दिया इसमें, अब बोल रहा है underline icon title when only the point at, कुछ होगा click कर देता हूँ ऐसे, अब इसमें मैं ले जाओंगा तो यह देखिया, आ रहा है ना underline एक click किया, खुल गया एक click में खाली, एक देख लीजे कर रहा हूँ तो underline आ रहा है मैं चाहता हूँ कि underline ना आ आ ए ठीक, तो इसमें click कर दूँगा, underline icon this my brother अपने वाले में तीक है, आने के लिए आयाएगा, ठीक है इसमें सब ही में आ रहा है ठीक है, तो उदर एक दू फोल्डर थी इसमें अब मैं click करूँगा तो क्या होगा जिसमें मेरा pointer जाएगा ठीक है, अच्छे नहीं हुआ क्या add pointer, ok जी यह देखिए, गाइब हो गया refresh वगरा का होगा इसमें click किया हो रहा है ना, तो यही इसका मतलब है बागे कुछ है नहीं जी double click यही मैं करने दूँगा ठीक है, अब ओरा है navigation पैनल, navigation पैनल का मतलब इधर वाला, ठीक, अभी मैं माल ली जी जैसे खोल रहा हूँ program file को खोला, तो इधर कुछ नहीं हुआ ना, इधर कुछ नहीं हो रहा है नहीं हो रहा है मैं property folder option में आया, यह बोल रहा है so all folder, इसे मैं click किया, कर दिया, okay अब क्या होगा, देखिएगा आप लोग क्या होगा बंद कर दिया मैं total ऐसे expand करके दिखा रहा है, total यह देख लीजिए दिखा रहा है न, यह total एधर देख लीजिए, इतना सारा पूरा क्यों दिखा रहा है जी मैं folder option में आके बोल दिया, so all folder, इसे मैं अंचेक कर देता हूँ ठीक है click कर दिया, तो इस सारा folder नहीं दिखा रहा है ठीक है तो यही इसका मतलब है जी automatic expand to current folder इस पर मैं click करके ok कर दूँगा, तो क्या होगा देखेगा, double click किया, आगे आ यहाँ पे फिर double click किया इसमे, आगे आ इसमे फिर double click करूँगा इसमे, तो आगे आ इसमे फिर double click करूँगा इसमे, तो आपने हाँ देखिए, खुल रहा है न तो यही इसका मतलब है जी ठीक लेकिन मेरे को यह चाहिए नहीं मैं इसको भी अंचेप करके कर दूँगा ठीक यह बार बार मुबाइल क्यों हला कर रहा है इसको silent कर दूँ किया ओके जी यहां पर मैं आके कर दूँगा यहां पर मैं मेरे को जाना है कि इसमें जाना है ठीक है फिर यहां पर आया ठीक है यहां पर लिख दिया यह यूजर है ना यूजर एंटर मारा तो यूजर में चला गया यहां से भी फिर क्या करूँगा ऐसे कर दूँगा फिर कर दूँगा एंटर तो खुल गया डेफ्टॉप लिखके खुलूँगा तो डेफ्टॉप खुल जाएगा ठीक है तो यही इसका है मतलब ठीक है फिर से फोल्डर आपसर में आता हूँ आप आता हूँ यह तो जनरल आपसर था व्यू टैप में सारा तो नहीं बता रहा हूँ जी मैं अलवायज सू आइकन नेवर कमबाइन थम्स ठीक है अलवायज सू मेन्यूज ठीक है मेन्यू जोगर का बात कर रहा है यह सब आप इसको करिएगा एक्सपरिमेंट सू वाला को तो मैं बताई दिया हूँ आपको एक ठो और बता दे रहा हूँ मैं इसमें खली हाइड एम्टी ड्राइब तो कम्प्यूटर एम्टी ड्राइब है उसको हाइड करके रख़ू यह सेलेक्टेड है एक कामवाला है इसको आप देख लीज जगा जी ठीक दिख रहा है यह टेक्स्ट फाइल है यह बात कम्प्यूटर को मालू है अगर यह बात कम्प्यूटर को मालू है तो क्या उसका .txt को मैं हाइड करके रख़ू अगर यह सेलेक्टेड हो बाइड इफोर्ट सेलेक्टेड होता है ठीक है तो यह selected होगा तो क्या होगा वो वाला extension आपको यहाँ पे नहीं दिखाएगा नहीं दिखा रहा है न यह लेकिन दिखाना है extension तो आप क्या करेंगे जी इसको कर देंगे uncheck भाई सारा extension मैं देखना चाहता हूँ ठीक है बाकी यही है use check box to selected item इसपे मैं click करके कर दूँगा ओके ठीक यह देखिए आ रहा है न चेक बोक्स होगा यह देख दीजिए ऐसे अब इससे मैं select कर लूँगा ठीक हो गया select ऐसे right click करके कुछ काम करना चाहूँगा तो कर सकता हूँ यह clicked हो अगर आपको separately select करना है न तो control दबा के भी आप select कर सकते हैं ऐसे ठीक control दबा के select होगा या नहीं होगा कल बताऊँगा बता तो आज है दिया तो अब कल के लिए बचा क्या की कल बताऊँगा यही था ना so check box चलिए इसको मैं grab कर दिया so navigation handler preview panel का यह बात कर रहा है ठीक है इन सब को आप एक एक करके करिए का experiment हो अगर ठीक है किससे क्या होता है जो नहीं समझ में आएगा पूछेगा ठीक है मैं ओखे करता हूँ बाकी का classes कल करें क्या चलिए जी कल कर लेते हैं बाकी का इसको भी मैं बंद कर देता हूँ यह रिकार्ड हो रहा है नहीं हो रहा है पता नहीं हो रहा है कि नहीं हो रहा है